हेलो फ्रेंड्स, upsc exam में आपका स्वागत है। सो, आज हम Ancient History का लेक्चर नंबर ट्वेंटी फिफ्थ यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। चैप्टर का नाम है यहाँ पे mauryan art and architecture के बारे में। सो, यहाँ पे जो लेक्चर नंबर ट्वेंटी फोर के बाद यहाँ पे ट्वेंटी फाइव यहाँ पे जो लेक्चर अपलोड किया जा रहा है, इसमें काफ़ी ज़्यादा गैप हो चुका है। सो मेनली कारण क्या था कि जो क्लास इलेवेंथ की फिजिकल ज्योग्राफी थी उसके कुछ चैप्टर्स यहाँ पे पेंडिंग पड़े थे। स्टूडेंट्स के यहाँ पे मैसेज आ रहे थे कि एग्जाम नज़दीक है। सो, इसलिए सबसे पहले मैंने वो यहाँ पे कंप्लीट किए। टोटल सिक्सटीन चैप्टर्स हैं, सभी चैप्टर्स यहाँ पे अपलोड कर दिए गए हैं नोट्स के साथ। इसी प्रकार से प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। सो, इसीलिए यहाँ पे समय लग गया था। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हम कंटिन्यू करेंगे mauryan art and architecture के बारे में देखेंगे। सो, यहाँ पे जो आर्ट थी, तो यहाँ पे ये हाईली एडवांस एडवांस थी यहाँ पे मौर्यन पीरियड के दौरान। सो, यहाँ पे अगर हम देखें, सो जो मौर्यन पीरियड का समय उससे पहले कोई भी जो एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स हैं वो यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया as a Indian art. Clear है? तो जो इंडियन आर्ट है वो मेनली मौर्यन जो एम्पायर है इससे यहाँ पे शुरू होता है। तो यहाँ पे हमें जो ज़्यादातर जो मॉन्यूमेंट्स देखने को मिलते हैं वो मेनली जो अशोका का टाइम पीरियड है इस समय में बहुत ज़्यादा यहाँ पे लार्ज नंबर में हमें हाई क्वालिटी के मॉन्यूमेंट्स देखने को मिलेंगे, जिनके बारे में आगे हम डिटेल में देखेंगे भी। तो यहाँ पे जो हिस्ट्री है इंडियन आर्ट की वो मेनली शुरू होती है मौर्यंस के साथ, जो इंडियन आर्ट की जो हिस्ट्री है। क्लियर है? तो यहाँ पे इनके द्वारा बहुत ही शानदार बिल्डिंग्स यहाँ पे बनवाई गई और भी यहाँ पे आर्टिस्टिक यहाँ पे मॉन्यूमेंट्स इनके द्वारा बनवाए गए थे, जिनमें से यहाँ पे कुछ आज भी यहाँ पे सर्वाइव कर रहे हैं, मतलब कि आज के समय में भी देखने को मिलेंगे। यहाँ पे जो बिल्डिंग्स, पैलेस, मॉन्यूमेंट्स यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो बनवाए गए थे वो पैरिश हो चुके हैं, मतलब नष्ट हो चुके हैं। मेनली कारण क्या था कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय में जो मेनली आर्ट यहाँ पे किया जाता था या बनवाया जाता था उस समय में वो मेनली वुड का होता था। क्लियर है? लकड़ियों का होता था। अब इतने लंबे समय से यहाँ पे जो लकड़ी है वो इस प्रकार से तो रहने वाली नहीं है। क्लियर है? तो वो नष्ट हो, हो गई थी। लेकिन यहाँ पे जो अशोका के टाइम पीरियड में जो आर्ट यहाँ पे इस्तेमाल यहाँ पे उनके द्वारा बनवाया गया वो मेनली स्टोन्स का था, ठीक है, पत्थरों का था, जो आज भी हमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य, यहाँ पे स्टोन्स, यहाँ पे जो इंडियन आर्ट मटेरियल, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे इस्तेमाल किया गया। सो मॉन्यूमेंट्स जो अशोका के द्वारा यहाँ पे बनवाए गए थे वो mainly hard grey sand stones के थे और यहाँ पे इन्हें ब्यूटीफुली पॉलिश किया जाता था और यहाँ पे इन्हें जो तराशा जाता था बहुत ही ज़बरदस्त वे के साथ, ठीक है, आगे हम देखेंगे। और यहाँ पे जो इनकी कारीगरी थी वो इतनी ज़्यादा अद्भुत थी, ऐसे लगता था कि यहाँ पे जो कारीगरी की गई है वो काफ़ी जनरेशन से यहाँ पे की जा रही है। क्लियर है? जैसे यहाँ पे एक पर्सन के द्वारा यहाँ पे कुछ बनवाया बनाया गया, फिर आगे जो उसका सन है उसके द्वारा यहाँ पे बनाया गया, अब यहाँ पे इम्प्रूवमेंट ज़्यादा देखने को मिलेगी। आगे जो इसका सन होगा उसके द्वारा यहाँ पे कुछ नई चीज़ बनाएगी, अब इसमें और ज़्यादा यहाँ पे सफाई देखने को मिलेगी जो इसका काम होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पे काफ़ी जनरेशन से ये एफर्ट्स यहाँ पे इनके द्वारा लगाए गए थे। सो Mauryan Architecture को यहाँ पे मेनली दो हिस्सों में डिवाइड किया गया, एक तो यहाँ पे कोर्ट आर्ट और दूसरा पॉपुलर आर्ट। दोनों के बारे में हम यहाँ पे डिटेल में देखेंगे। सो कोर्ट आर्ट में मेनली पैलेस, पिलर्स और स्तूपा, इन तीनों के बारे में हम देखेंगे डिटेल में। जो पॉपुलर आर्ट या जो इंडिविजुअल्स के द्वारा यहाँ पे बनवा बनाई गई थी उनमें से केव, पोट्री और स्कल्पचर्स, इन तीनों के बारे में हम डिटेल में देखेंगे। क्लियर है? सो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं। सो मौर्यन कोर्ट आर्ट के बारे में देख लेते हैं। सबसे फर्स्ट यहाँ पे जो पॉइंट है हम पैल, पैलेस के बारे में देख लेते हैं। सो ग्रीक हिस्टोरियंस मेगास्थनीज यहाँ पे इनके द्वारा जो डिस्क्राइब करा गया कि जो मौर्यन एम्पायर था वो यहाँ पे ग्रेटेस्ट क्रिएशन थी मैनकाइंड की इस समय में। सो, जो चाइनीज ट्रैवलर था फाहेन, तो इसके द्वारा भी यहाँ पे बोला गया कि जो मौर्यन पैलेस था ये एक गॉड गिफ्टेड मॉन्यूमेंट था। क्लियर है? सो, इनका मानना था कि ये इंसानों के द्वारा नहीं बनाया गया, यहाँ पे कोई स्पिरिट है यहाँ पे जो जिसके द्वारा यहाँ पे काम किया गया कि इतनी अद्भुत कारीगरी यहाँ पे बनाई गई। तो ये बातें यहाँ पे चाइनीज ट्रैवलर फाहेन के द्वारा बोली गई थी। सो, यहाँ पे जो फ्रेगमेंट्स थे स्टोन पिलर्स के और स्टम्प्स के, वो यहाँ पे इंडिकेट करते हैं कि जो 84 पिलर हॉल यहाँ पे एग्जिस्ट करता था, जो मेनली यहाँ पे जो पटना, आज के समय में पटना है, सो वहाँ पे पाया गया ये कुमराहर में। क्लियर है? तो यहाँ पे जो जितने भी यहाँ पे हर पिलर से यहाँ पे ये एक सिंगल पीस यहाँ पे बने होते थे, बफ कलर्ड सैंड स्टोन्स बने होते थे। क्लियर है? तो यहाँ पे जो सो यहाँ पे जो हर एक यहाँ पे पिलर थे ये मेनली सिंगल पीस के बनाए गए थे। मतलब कि जैसे कि अगर हम जब कंपैरिजन करेंगे इन्हें जो ईरानियन के साथ, उनके द्वारा जो पिलर बनाए जाते थे उनमें अलग अलग तरह के जो पत्थरों का इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन यहाँ पे इस समय में इंडिया में जो यहाँ पे पिलर्स बनाए जा रहे थे वो सिर्फ एक ही तरह के स्टोन से बनाए जा रहे थे। क्लियर है? So single piece of buff coloured sandstone. तो यहाँ पे जो इनका जो कैपिटल था, कैपिटल मतलब कि जो शाफ्ट है, यहाँ पे जो पिलर है इसके जो ऊपर वाला हिस्सा होता था उसे बोला जाता था कैपिटल बोला जाता था। क्लियर है? तो यहाँ पे ब्यूटीफुली पीसेस ऑफ स्कल्पचर्स, यहाँ पे बहुत ही अद्भुत यहाँ पे मूर्तिकला देखने को मिली, लॉयंस की, बुल्स की, ठीक है, और भी यहाँ पे, तो यहाँ पे देख लेते हैं हम। सो ये पार्ट क्या है यहाँ पे पिलर। सो पिलर के जो ऊपर वाला हिस्सा होता है इसे क्या बोला जाता है, इसे कैपिटल बोला जाता है। क्लियर है? So representation of the capital above the pillar shaft. So यहाँ पे ये जो पिलर शाफ्ट है इसके ऊपर वाला जो हिस्सा होता है इसे कैपिटल बोला जाता है।
सो इसके बारे में आगे हम डिटेल में देखेंगे, इसके जो पार्ट्स यहाँ पे सब डिवाइड यहाँ पे किया गया तो इनके बारे में भी चर्चा करेंगे। क्लियर है। तो यहाँ पे पर्शियन इन्फ्लुएंस भी यहाँ पे देखने को मिलता है। जो पैलेस है यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य का, वो इंस्पायर था, किसके साथ इंस्पायर था वो, जो एकेमेनिड पैलेस था जो पर्सिपोलिस इन ईरान, ठीक है, यहाँ पे था, सो उसके साथ यहाँ पे इंस्पायर था, मतलब कि इन्होंने वहाँ से ये कारीगरी यहाँ पे हासिल की थी, ठीक है, उनसे इंस्पायर था ये। तो आगे हम देखेंगे कंपैरिजन में आपको पता चल जाएगा मटेरियल जो यूज़ किया जाता था। सो पहले के समय में यहाँ पे जो मौर्यन एम्पायर था, पहले यहाँ पे लकड़ी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था यहाँ पे, क्लियर है। तो लेकिन यहाँ पे जो बिल्डिंग्स थी उस समय में वो पैरिश हो चुकी, ऑब्वियस यहाँ पे लकड़ी से बनाया जाता था तो इतने समय से तो वो नहीं रहेगा, क्लियर है। तो एग्जाम्पल्स यहाँ पे देख लेते हैं, मौर्यन कैपिटल जो पाटलिपुत्रा में हो गया, अशोका का पैलेस जो कुम्राहर में हो गया, चंद्रगुप्त मौर्य का पैलेस, ठीक है। तो ये यहाँ पे एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे। सो नेक्स्ट हम सेकंड यहाँ पे पॉइंट की ओर मूव करते हैं, पिलर्स की, पिलर्स के बारे में बात करेंगे। अशोका के पिलर्स यहाँ पे मेनली मोनोलिथिक पिलर्स हुआ करते थे, ठीक है, या चूनर जो सैंडस्टोन होता था उससे यहाँ पे मिलके बनाया जाता था। सो यहाँ पे as a symbol of state यहाँ पे बनाया जाता था, क्लियर है। सो यहाँ पे एक ग्रेट सिग्निफिकेंस यहाँ पे इंपॉर्टेंस है इंटायर जो मौर्यन एम्पायर है वहाँ पे इन पिलरों की, क्लियर है। सो यहाँ पे जो पिलर्स हैं ये डिस्कवर किए गए, बहुत सारी यहाँ पे जगह देखने को मिलेगी, जैसे टोपरा हो गया, मेरठ, इलाहाबाद, लौरिया, अराराज, लोविया, नंदनगढ़ हो गया, रामपुरवा, सांची, सारनाथ, रुमनदेई, निगलीवा, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे ये प्लेसेस यहाँ पे मिलेंगे जहाँ पे पिलर्स पाए गए हैं। तो यहाँ पे इनमें से कुछ यहाँ पे जो वाइट सैंड स्टोन के यहाँ पे मिलके बने हुए थे, सो ये मेनली जो मथुरा एरियाज हैं वहाँ पे इनके रिमेन्स पाए गए हैं। अदर्स यहाँ पे buff coloured hard sand stones के यहाँ पे जो मेनली जो चुनार जो वाराणसी के नज़दीक है, ठीक है, तो वहाँ पे रिमेन्स पाए गए हैं। इस तरह के जो पत्थरों के यहाँ पे पिलर्स बनाए गए थे। सो यहाँ पे जितने भी हर एक पिलर का यहाँ पे जो वेट होता था वो 50 टन का होता था और यहाँ पे 60 मीटर इनकी हाइट होती थी, क्लियर है। तो लैंग्वेज का जो इस्तेमाल किया गया यहाँ पे मोस्टली जो अशोका पिलर्स के जो एडिक्ट्स थे यहाँ पे पाली और प्राकृत लैंग्वेज के साथ यहाँ पे ग्रीक यहाँ पे लैंग्वेज का भी इस्तेमाल किया गया था। आर्किटेक्चर की बात करें यहाँ पे मौर्यन पिलर्स यहाँ पे मेनली दो या तीन पार्ट्स में यहाँ पे इसे डिवाइड किया जाता है। सो एक्चुअल में दो पार्ट, जो सेकंड पार्ट होगा उसमें से मैंने कुछ यहाँ पे आगे सब डिवाइड कर दिया है, ठीक है, इसलिए आप दो पार्ट्स यहाँ पे बोल सकते हैं। सबसे पहले हम शाफ्ट शाफ्ट जो होती है, ठीक है, उसके बारे में देखेंगे। लो जो लॉन्ग शाफ्ट है ये 16 मीटर यहाँ पे इसकी हाइट देखने को मिलेगी, ठीक है, this one. तो यहाँ पे इसका एक बेस था, ठीक है। सो यहाँ पे मेनली ये एक सिंगल पीस ऑफ स्टोन या मोनोलिथ का बना हुआ था, ठीक है। एक ही तरह का यहाँ पे पत्थर का इस्तेमाल करते थे जिनसे यहाँ पे ये पिलर, यहाँ पे जो शाफ्ट यहाँ पे बनाई जाती थी। क्लियर है। तो यहाँ पे डायग्राम में देख लेते हैं। सो यहाँ पे ये जो शाफ्ट यहाँ पे इनके द्वारा बनाई जाती है, सो 16 मीटर हाइट यहाँ पे मोनोलिथिक शाफ्ट शाफ्ट यहाँ पे इन्हें बोला जाता है। क्लियर है। तो उसके बाद यहाँ पे जो शाफ्ट के ऊपर वाला जो हिस्सा उसे कैपिटल बोला जाता है। क्लियर है। सो यहाँ पे या तो ये लोटस शेप का होगा या बेल शेप का होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं जो यहाँ पे ये शाफ्ट थी, ठीक है, तो इसके ऊपर यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है या तो ये बेल शेप्ड या लोटस का शेप का यहाँ पे देखने को मिलेगा। क्लियर है, ये वाला पोर्शन। तो यहाँ पे जो इसका डायामीटर है वो कितना है, यहाँ पे एक मीटर का यहाँ पे डायामीटर है। तो कैपिटल यहाँ पे जो इसे ज्वाइन करता है शाफ्ट के साथ, तो यहाँ पे एक कॉपर बोल्ट यहाँ पे सिलेंड्रिकल शेप का लगा हुआ है जो यहाँ पे मिडल में बल्ज हो जाता है, मतलब कि उभरा हुआ हो जाता है। मतलब शाफ्ट और कैपिटल जब इसको जोड़ा जाता है सो सिलेंड्रिकल शेप में कॉपर बोल्ट के साथ जोड़ा जाता है जो यहाँ पे बल्ज, यहाँ पे मिडल में बल्ज हो जाता है, मतलब बाहर की तरफ ये उभरा हुआ प्रतीत होता है। क्लियर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दिस वन। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो कैपिटल यहाँ पे जो पिलर है आगे यहाँ पे उसे कुछ हिस्सों में डिवाइड करा गया, ठीक है। पिलर्स के बारे में देख लेते हैं जो कैपिटल है यहाँ पे, ठीक है। तो अबेकस, सो अबेकस यहाँ पे या तो स्क्वायर शेप का होता था या रेक्टेंगुलर या सर्कुलर, ठीक है। यहाँ पे अलग अलग शेप्स का देखने को मिलता था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे ये रेक्टेंगुलर शेप का है, यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है ये क्या है, अबेकस। क्लियर है। So this one is abacus. तो यहाँ पे आपको सर्कुलर शेप में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे सर्कुलर, स्क्वायर या रेक्टेंगुलर अलग अलग शेप्स में ये देखने को मिलता था। तो यहाँ पे ये डेकोरेट किया जाता था यहाँ पे फूलों के साथ या बर्ड्स या एनिमल्स, अलग अलग तरह की यहाँ पे कारीगरी की जाती थी, ठीक है। तो यहाँ पे तो यहाँ पे तो आपको नहीं दिखेगा इतना ज़्यादा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पे ये जो अबेकस वाला ये वाला जो हिस्सा है, यहाँ पे आपको जानवर, ठीक है, एनिमल्स देखने को मिलेंगे दिस वन, या धर्म चक्कर यहाँ पे सिंबल ये वाला देखने को मिलेगा, या फ्लावर्स देखने को मिलेंगे। क्लियर है। या बर्ड्स भी यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ये जो अबेकस वाला हिस्सा होता है, ठीक है, ये दिस वन, ये वाला हिस्सा। क्लियर है। तो अलग अलग यहाँ पे कारीगरी देखने को मिलेगी। तो या तो सैकर्ड धर्म चक्कर, ठीक है, धर्म चक्कर के ये भी हमने देखा, सो धर्म चक्कर यहाँ पे, ठीक है, तो ये भी अबेकस में देखने को मिलेगा। क्लियर है। तो यहाँ पे ये जो ये जो अबेकस है ये जो दो एनिमल्स होंगे उसके बीच में ये लाई करेगा, लाई करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दो एनिमल्स, यहाँ पे जैसे ये दो एनिमल्स, ठीक है, यहाँ पे बुल यहाँ पे दिखा रखे हैं, ये क्या है यहाँ पे बुल, ठीक है, इनके बीच में यहाँ पे धर्म चक्र, ठीक है, यहाँ पे ये मेंशन किया हुआ है, ठीक है, दिखाया हुआ है। तो उसके बाद यहाँ पे सेकंड पॉइंट क्या है कि अबेकस के ऊपर यहाँ पे क्राउन फिगर यहाँ पे देखने को मिलेगी या एनिमल्स या, ठीक है, यहाँ पे वो सीटेड या स्टैंडिंग पोर्शन में देखने को मिलेंगे। सो इसके ऊपर यहाँ पे एनिमल्स देखने को मिलेंगे, या तो वो सीटेड, ठीक है, बैठे हुए प्रतीत होंगे या खड़े हुए प्रतीत होंगे, ठीक है, तो अलग अलग यहाँ पे इनकी शेप देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे जो अबेकस के नीचे यहाँ पे इन्वर्टेड लोटस यहाँ पे, ठीक है, सो सो अबेकस के नीचे यहाँ पे इन्वर्टेड लोटस यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है, या आप इसे पर्सीपॉलिटन बेल भी बोल सकते हैं। सो this one. तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। So wonderful life like figures यहाँ पे four lions standing back to back, ठीक है, ये देखने को मिलेंगे चार लॉयंस। सो चार लॉयंस यहाँ पे आप देख सकते हैं, वन टू थ्री और इसके बैक साइड यहाँ पे फोर, ठीक है, फोर लॉयंस यहाँ पे back to back sitting position में देखने को मिलेंगे। एलिफेंट्स, हॉर्स, बुल, लॉयन, ठीक है, ये सब कुछ यहाँ पे अबे, जो अबेकस है वहाँ पे देखने को मिलेगा। क्लियर है। तो यहाँ पे हाईली एडवांस यहाँ पे आर्ट देखने को मिलती है। सो बुल यहाँ पे, लॉयन यहाँ पे देखने को मिलेगा, एलिफेंट देखने को मिलेंगे, हॉर्स देखने को मिलेंगे अबेकस के ऊपर, ठीक है, अलग अलग कारीगरी यहाँ पे इनके द्वारा की गई थी। अब यहाँ पे पर्शियन के साथ जो सिमिलैरिटीज हैं पिलर्स की वो देख लेते हैं हम। So polished stones and motifs, यहाँ पे मौर्य और जो जो एकीमेनियन पिलर्स हैं तो यहाँ पे ये पॉलिश्ड स्टोन्स और यहाँ पे कॉमन स्कल्पचर्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे, यहाँ पे मोटिव्स, ठीक है, यहाँ पे जैसे लोटस हो गया, सो इस प्रकार की यहाँ पे कुछ कॉमन यहाँ पे कारीगरी दोनों के बीच में देखने को मिलेगी। सो, उसके बाद प्रोक्लेमेशंस, मतलब मौर्य के जो आइडियाज थे, जैसे कि वो अलग अलग यहाँ पे पिलर्स के ऊपर यहाँ पे लिखवाते थे, ठीक है, इनका जो ओरिजिन है वो मेनली पर्शियन पिलर्स से हुआ था। पर्शियन पिलर्स भी क्या करवाते थे, ठीक है, वो भी यहाँ पे लिखवाया करते थे, उनके ऊपर कुछ ना कुछ लिखवा देते थे। अब जैसे जो इनके द्वारा जैसे जो महात्मा बुद्ध के जो उपदेश थे, ठीक है, उनको यहाँ पे लिखवाया जाता था, या जो कोर्ट के जो ऑर्डर्स थे वो लिखवाए जाते थे। सो ये सब कुछ, ठीक है, तो ये सिमिलैरिटीज देखने को मिलेंगी। अब इसके अलावा यहाँ पे डिफरेंसेस भी देखने को मिलेंगे पिलर्स के, वो क्या है, एक तो कैपिटल फिगर हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे जो मौर्यन पिलर्स, यहाँ पे जो कुमराहर, यहाँ पे हॉल यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे कैपिटल फिगर्स नहीं देखने को मिली है। वेयर एज यहाँ पे अगर हम देखें पर्शिया में, तो यहाँ पे पर्सीपॉलिस यहाँ पे पिलर्स में ये कैपिटल फिगर यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिली है। यहाँ पे आगे इनकी जो शेप और ऑर्नामेंटेशन है, यहाँ पे शेप ऑफ मौर्यन लोटस यहाँ पे अलग देखने को मिलेगी कंपैरिजन टू जो पर्शियन पिलर्स हैं। उसके बाद पिलर की जो सरफेस है यहाँ पे वो जो पर्शियन जो पिलर्स हैं ये क्या है, यहाँ पे रिजिड सरफेस देखने को मिलेगी और दूसरी तरफ जो मौर्यन पिलर्स है ये स्मूथ सरफेस यहाँ पे देखने को मिलेगी। आर्किटेक्चरल स्कीम अगर देखें, जो एकीमेडियन जो एकीमेनिड जो पिलर्स हुआ करते थे ये मेनली जो लार्जर आर्किटेक्चरल जो स्कीम इनके द्वारा बनाई जाती थी उसका एक हिस्सा हुआ करते थे। क्लियर है, जो कि यहाँ पे कॉम्प्लेक्स और कॉम्प्लिकेटेड शेप में हुआ करती थी। दूसरी तरफ जो अशोकन के जो पिलर्स थे ये सिंपल हुआ करते थे, ठीक है, यहाँ पे फ्रीली यहाँ पे इन्हें बनाया जाता था मोन्यूमेंट्स के लिए, ठीक है, जैसे सिंपली यहाँ पे पिलर्स बनवा दिया गया, उसके ऊपर यहाँ पे लॉयन, ठीक है, या हॉर्स, एलिफेंट्स ये यहाँ पे कुछ बनवा देते थे, ठीक है, तो यहाँ पे सिंपली देखने को मिलता था। लेकिन वो उनकी जो स्ट्रक्चर हुआ करती थी वो एक बहुत बड़ी स्ट्रक्चर का एक हिस्सा हुआ करता था, ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलता है। शाफ्ट की अगर बात करें यहाँ पे, तो मौर्यन शाफ्ट यहाँ पे ये क्या होता था, मोनोलिथ हुआ करता था, मतलब कि एक ही तरह का जो स्टोन यहाँ पे यूज़ किया करते थे। लेकिन जो पर्शियन थे यहाँ पे इनके द्वारा अलग अलग स्टोन्स एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पे रखे जाते थे। तो ये डिफरेंस था यहाँ पे। तो नेक्स्ट हम लास्ट पॉइंट है जो स्तूपा के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। लास्ट इन द सेंस मतलब कि दो हिस्सों में डिवाइड किया गया था। जो फर्स्ट था यहाँ पे कोर्ट आर्ट के बारे में, उसका थर्ड यहाँ पे लास्ट पार्ट है। स्तूपा यहाँ पे एक सॉलिड डोमिकल, ठीक है, एक गुंबद स्ट्रक्चर जो होती है ब्रिक्स की या स्टोन्स की यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। स्तूपा यहाँ पे मेनली जो सिलेंड्रिकल ड्रम, यहाँ पे सर्कुलर अंडा या हर्मिका या छतर, ठीक है, इनका यहाँ पे मिलके बना होता था। सो यहाँ पे जो स्क्वायर बॉक्स होता था, ठीक है, यहाँ पे उसे हरमाइका हर्मिका यहाँ पे बोला जाता था। यहाँ पे जो ये वाला जो पोर्शन होता था इसे यहाँ पे अंडा यहाँ पे बोला जाता था। क्लियर है, तो यहाँ पे दिस वन, इसके ऊपर वाला जो हिस्सा होता था यहाँ पे, ठीक है, इसे हर्मिका बोला जाता था। इसके ऊपर यहाँ पे जो थ्री यहाँ पे अम्ब्रेलास देखने को मिलेंगी इसे यहाँ पे छत्रास बोला जाता था, ठीक है। तो इसके बारे में हम यहाँ पे डिटेल में देखेंगे। सो, अंडा यहाँ पे hemispherical mound symbolic of the mound of dirt यहाँ पे जो कवर किया जाता था बुद्धास यहाँ पे रिमेन्स, मतलब कि इसके अंदर जो स्तूपाज हैं इसके अंदर मेनली क्या रखे जाते थे, जो रिमेन्स यहाँ पे रखे जाते थे, मतलब कि जो निशानियाँ होती थी महात्मा बुद्ध से रिलेटेड हो गया, या आगे जो इनके डिसाइपल्स हुआ करते थे उनसे यहाँ पे रिलेटेड जो उनके अवशेष हुआ करते थे, ठीक है, कुछ भी यहाँ पे रिमेन्स जो होते थे वो चीज़ें यहाँ पे रखा करते थे स्तूपाज में, जिनकी यहाँ पे लोग पूजा किया करते थे। क्लियर है स्तूपाज। तो उसके बाद हर्मिका, सो यहाँ पे square railing on the top of the mound, ठीक है, यहाँ पे रेलिंग हुआ करती थी स्क्वायर टाइप की, ठीक है। तो जो ओल्डर और स्मॉलर वुडन यहाँ पे रेलिंग हुआ करती थी उसे रिप्लेस किया गया, जो वुडन टाइप की होती थी, ठीक है, उसे रिप्लेस किया गया। तो यहाँ पे प्रेजेंट डे में स्टोन रेलिंग यहाँ पे देखने को मिलती है। उसके बाद छतर, छतर यहाँ पे सेंटर पिलर्स यहाँ पे ये क्या करते हैं, ट्रिपल अम्ब्रेलास जो होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे ये आपको छतर देखने को मिलेंगे ट्रिपल अम्ब्रेलास। क्लियर है? तो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन यहाँ पे पूछ सकते हैं। सो, यहाँ पे जो मेन ऑब्जेक्ट यहाँ पे स्तूपास में जो पाए जाते थे, जो यहाँ पे एंश्राइन यहाँ पे हुआ करता था ये, तो यहाँ पे जो लाइफ ऑफ द बुद्धा, यहाँ पे उनके जो इवेंट सॉरी यहाँ पे जो कुछ महात्मा बुद्ध है जो उनके रैलिक्स हो गए, ठीक है, यहाँ पे उनके जो निशानियाँ होगी, ठीक है, कुछ या जो उनके डिसाइपल्स हो गए या ग्रेट संत या साइट से रिलेटेड हो गया कुछ, तो इस प्रकार से यहाँ पे ये रखा जाता था और यहाँ पे इनकी यहाँ पे पूजा की जाती थी। क्लियर है? तो यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं। सो, यहाँ पे अशोका के द्वारा यहाँ पे 84,000 स्तूपाज यहाँ पे all over the India and Afghanistan बनवाए गए थे। ज़्यादातर यहाँ पे पैरिश नष्ट हो चुके हैं। मटेरियल्स का जो इस्तेमाल किया जाता था कोर ऑफ द स्तूपास, ठीक है, यहाँ पे सेंटर में अनबर्न्ड ब्रिक का यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता था, कच्ची ईंटों का इस्तेमाल किया जाता था। उसकी बाहर की जो सरफेस यहाँ पे होती थी वहाँ पे बर्न्ट जो पकी हुई ईंटें हैं उनका इस्तेमाल किया जाता था। और यहाँ पे पकी हुई ईंटों को देन उसके ऊपर यहाँ पे एक थिक लेयर होती थी प्लास्टर की, ठीक है, उसके साथ यहाँ पे ढका जाता था। और यहाँ पे जो टोरन मतलब कि यहाँ पे डेकोरेशन पार्ट होता है ये वुडन स्कल्पचर्स का, ठीक है, तो यहाँ पे ये जो डेकोरेशन वगैरह की जाती है, ठीक है, तो इसे ही यहाँ पे टोरन बोला जाता है। क्लियर है? तो यहाँ पे एग्जाम्पल सांची स्तूपा, ठीक है, मध्य प्रदेश भोपाल में देखने को मिलेगा ये सांची स्तूपा यहाँ पे दिस वन भोपाल में। क्लियर है? तो ये याद रखना, मोस्ट फेमस अशोकन स्तूपा, यहाँ पे जो डायामीटर सांची स्तूपा का 38 मीटर का देखने को मिलेगा, हाइट 24 मीटर, और यहाँ पे जो स्टोन रेलिंग यहाँ पे लगाई गई है स्तूपा के अराउंड वो 3.3 मीटर इन हाइट यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे पिपरावा स्तूपा यहाँ पे उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा, सबसे पुराना यहाँ पे, ठीक है, तो याद रखना इंपॉर्टेंट है यहाँ पे दिस वन। उसके बाद यहाँ पे स्तूपास, यहाँ पे जो महात्मा बुद्ध की डेथ के बाद यहाँ पे बनवाए गए थे, ठीक है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कौन कौन से यहाँ पे, तो ये एक बार पढ़ लेना, जैसे राजगृह, वैशाली, कपिलवस्तु, ठीक है, तो ये सब कुछ यहाँ पे लिखे हुए हैं, पावा, पावा, कुशीनगर, ठीक है, दिस वन। तो उसके बाद यहाँ पे प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की ज़रूरत नहीं है। साथ में यहाँ पे जो Instagram, Facebook, Telegram पेजेस है इन्हें भी आप फॉलो कर सकते हैं, इनके भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। So depiction of Buddha at stupas, यहाँ पे ये जो स्तूपाज में जो यहाँ पे जो डिपिक्शन मतलब कि यहाँ पे जो दृश्य यहाँ पे देखने को मिलती है उनके बारे में देख लेते हैं, ठीक है, क्या क्या चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती है स्तूपाज में।
तो यहाँ पे सिंबल्स देखने को मिलेंगे अर्ली स्टेज में। यहाँ पे महात्मा बुद्ध यहाँ पे रिप्रेजेंट किए जाते थे यहाँ पे अलग अलग सिंबल्स के साथ, ठीक है, जैसे कि अलग अलग इवेंट जो महात्मा बुद्ध की लाइफ से रिलेटेड हो गए, या फुटप्रिंट्स हो गए, ठीक है, या लोटस या जो थ्रोन हो गया, ठीक है, मतलब कि कमल का सिंहासन हो गया, या चक्कर हो गए, स्तूपाज हो गए, ठीक है, इन सभी को यहाँ पे दर्शाया जाता था एज ए सिंबल, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो जताका स्टोरीज है उसके साथ यहाँ पे इन्हें रिप्रेजेंट किया गया। जताका स्टोरीज यहाँ पे जो इनके पहले का जो बर्थ था उसके बारे में यहाँ पे बहुत सारी स्टोरीज यहाँ पे दर्शाई गई हैं, ठीक है। तो ये जो स्टोरीज हैं इन्हें जैसे रेली जो रेलिंग हो गई या टॉरेंस हो गए, मतलब कि जहाँ पे कारीगरी की जाती थी वहाँ पे अलग अलग इमेजेस बनाई जाती थी इनकी जो जताका की स्टोरीज हुआ करती थी, ठीक है। यहाँ पे पुराना जो बर्थ होता था किस प्रकार का था, अलग अलग यहाँ पे स्टोरीज उन्हें डायग्राम्स की फॉर्म में यहाँ पे बनाया जाता था, क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे जो मेन इवेंट्स महात्मा बुद्ध की लाइफ में, ठीक है, जो वर्णन करते हैं आर्ट्स में, ठीक है, जैसे बर्थ, इस चीज़ को भी यहाँ पे दर्शाया गया है, रिनंसिएशन, ठीक है, जो इनका त्याग था उस चीज़ को यहाँ पे दर्शाया गया, एनलाइटनमेंट, जो इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उस चीज़ को फर्स्ट जो इनके द्वारा पहला उपदेश दिया गया था जिसे धर्म चक्र परिवर्तन यहाँ पे बोला जाता है। उसके बाद महापरिनिर्वाण मतलब डेथ, तो इन सभी को भी यहाँ पे दर्शाया जाता है। तो लेटर यहाँ पे जो मेन इवेंट्स हुए थे महात्मा बुद्ध की लाइफ के वो क्लियर है स्तूपाज में यहाँ पे सब कुछ। उसके बाद केव्स के बारे में देख लेते हैं हम। सो मौर्यन पीरियड के दौरान यहाँ पे जो केव्स हैं वो जनरली यूज़ किया जाता था विहार की तरह। विहार क्या होते हैं? सो ये रहने के लिए जगह होती है, ठीक है, जैन या बुद्धिस्ट जो मॉन्क्स होते हैं वो यहाँ पे रहते हैं। सो, यहाँ पे मेन फीचर्स क्या थे? सो केव्स यहाँ पे मौर्यन पीरियड के दौरान जो बनाई गई थी ये हाईली पॉलिश्ड यहाँ पे किया जाता था, मतलब कि जो इंटीरियर वॉल थी वो बहुत ही ज़्यादा पॉलिश किया जाता था, यहाँ पे शीशे की तरह यहाँ पे देखने को मिलता था, और जो गेटवे था वो भी बहुत ही ज़बरदस्त वे के साथ डेकोरेट किया हुआ था। अशोक का, उसके बाद जो इसके ग्रैंडसन जो इसका पोता था दशरथ, ठीक है, तो यहाँ पे इनके द्वारा बहुत सारी यहाँ पे केव्स बनवाई गई, सेवन केव्स यहाँ पे, ठीक है, ये देखने को मिलेगी बिहार में जो जहानाबाद यहाँ पे जो जिला है यहाँ पे मुखदुमपुर, ठीक है, तो यहाँ पे देखने को मिलेगा। सो ये मेनली यहाँ पे बनवाई गई थी यहाँ पे जो अशोका के द्वारा फॉर दी आजीविका सेक्ट के दो, ठीक है, इनके लिए बनवाई गई थी। उसके बाद बारबर जो केव्स हैं यहाँ पे फोर केव्स देखने को मिलेंगी। सो यहाँ पे जैसे कर्ण जो पार हो गया, या सुदामा केव हो गया, या जो लामा ऋषि जो या लोमस ऋषि गुफा, ठीक है, या केव। उसके बाद यहाँ पे विश्वमित्रा केव, यहाँ पे ये फोर यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो नागार्जुन केव, थ्री केव्स यहाँ पे देखने को मिलेंगी, जैसे बिहार में यहाँ पे मेनली ये जो टाइम ऑफ दशरथ उस समय में यहाँ पे बनवाई गई थी, जो अशोका का पोता था यानी कि ग्रैंडसन था। क्लियर है। सो कॉपी केव हो गया और यहाँ पे बहक केव हो गया, उसके बाद वेदंतिका केव यहाँ पे ये बनवाई गई थी। क्लियर है। तो यहाँ पे जो अर्लीस्ट सुदामा केव और लोमासा ऋषि केव यहाँ पे ये देखने को मिलेगी बाराबोर हिल्स के ऊपर। तो इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर आपको यहाँ पे नोट्स चाहिए बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर, नीचे कमेंट सेक्शन में यहाँ पे नंबर गिवन है, मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर सकते हैं, आपको बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर यहाँ पे ये नोट्स मिल जाएंगे। तो नेक्स्ट यहाँ पे पोट्री के बारे में देख लेते हैं। सो पोट्री यहाँ पे मौर्यन पीरियड के द्वारा यहाँ पे जो इस समय में बनवाई गई थी वो मेनली रेफर किया जाता है नदरन ब्लैक पॉलिश्ड वेयर। यहाँ पे मौर्यन पोट्री यहाँ पे मेनली ब्लैक पेंट और हाईली यहाँ पे लस्ट्रस यहाँ पे फिनिश यहाँ पे इन्हें टचिंग जो दी जाती थी, हाईली फिनिश्ड यहाँ पे टचिंग दी जाती थी। So as a luxurious item की तरह यहाँ पे इनका इस्तेमाल किया जाता था इस समय में। और कौशाम्बी पाटलिपुत्र यहाँ पे ये मेन सेंटर हुआ करते थे northern black polished ware pottery के। क्लियर है। सो लास्ट टॉपिक की ओर मूव करते हैं, यहाँ पे मौर्यन स्कल्पचर के बारे में देख लेते हैं। सो यहाँ पे मैजेस्टिक फिगर्स यहाँ पे lions, mighty elephants, horse, bulls, ठीक है, यहाँ पे अशोकन पिलर्स यहाँ पे, ठीक है, इनके बारे में हम लास्ट देखे था यहाँ पे डायग्राम्स में। सो यहाँ पे अलग अलग प्रकार के स्कल्पचर्स बहुत ही शानदार वे के साथ यहाँ पे बनाई गई थी। सो लॉयन जो लाउरिया नंदनगढ़ पिलर यहाँ पे क्लियर एंड प्रिसाइज, सो स्पष्ट और स्टीक यहाँ पे ये पिलर्स यहाँ पे बनवाया गया था। सो यहाँ पे मेनली जो वेन्स यहाँ पे जो इन्हीं नसें होगी, मांसपेशियाँ या जो इनका फ्लैश, ठीक है, मांस मांस हो गया यहाँ पे, इस प्रकार से यहाँ पे इन्हें बनवाया गया था कि बिल्कुल ही यहाँ पे मतलब कि यहाँ पे ये एक रियल टाइप की यहाँ पे लगती थी। क्लियर है, जिस प्रकार से उस समय में यहाँ पे कारीगरी की जाती थी, बहुत ही शानदार कारीगरी यहाँ पे होती थी। लॉयंस यहाँ पे सारनाथ हो, रामपुरवा पिलर्स यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त हुआ करते थे। यहाँ पे टू मोस्ट फेमस यहाँ पे जो स्कल्पचर्स मौर्यन पीरियड के दौरान यहाँ पे यक्षा और यक्षी, ठीक है, यहाँ पे ये जो इनकी वर्शिप यहाँ पे किया जाता था, ठीक है, थ्री रिलीजन्स में जैनिज्म, हिंदुइज्म, बुद्धिज्म यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप इस प्रकार से यहाँ पे इनकी डायग्राम्स यहाँ पे देख सकते हैं, यक्षी, ठीक है, तो यहाँ पे, ठीक है, दिस वन। सो यहाँ पे जो अर्लीस्ट यहाँ पे जो मेंशन यक्षी ये देखने को मिलेगी शिल्पादि करम, ठीक है, तमिल टेक्स्ट यहाँ पे, सो यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है, यक्षी। उसके बाद यहाँ पे टॉर्सो, यहाँ पे न्यूड मेल फिगर, यहाँ पे ये जो लोहिनीपुर जो पटना में है, ठीक है, वहाँ पे देखने को मिलेगी। यक्षा स्टैचूज यहाँ पे ये जो जो दीदारगंज विलेज यहाँ पे पटना यहाँ पे देखने को मिलेगी, पारखम जो मथुरा में देखने को मिलेगी, बेसनगर यहाँ पे मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगी। सो स्टैचूज़ यहाँ पे यक्षा बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं। सो इनके बल्क, वेट, वॉल्यूम और फाइन ड्रेपरी के लिए क्लियर है। सो आई होप आपको mauryan art and culture के बारे में यहाँ पे समझ में आया होगा। सो डिटेल में हम कवर कर रहे हैं यूपीएससी के लिए, और नेक्स्ट वीक से हम यहाँ पे ज्योग्राफी यूपीएससी की क्लासेस ऐसे ही नोट्स के साथ अलग अलग यहाँ पे डायग्राम्स के साथ स्टार्ट करेंगे। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें, अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, have a fantastic day.